Hello everyone, welcome you all in our YouTube channel NAMDEV ACADEMY. स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल NAMDEV ACADEMY में। तो देखिए, इसमें हम आज बात करने वाले हैं JULY 4th WEEK है उसकी करंट अफेयर्स की यहाँ बात की जाएगी, जिसमें मैंने कवर किए हैं 23 जुलाई से लेके 31 जुलाई तक के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो सारे के सारे क्वेश्चंस यहाँ पे रखे गए हैं। गाइस, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो ये वीकली वीडियोस मैं डालती हूँ उनके अंदर वही क्वेश्चंस होते हैं जो आपके हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। तो इसलिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा ताकि आपको काफ़ी ज़्यादा इससे बेनिफिट मिले और जो भी आप पेपर दो उस पेपर में ये सारी चीज़ें आपकी कवर हो पाएँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। बट गाइस, वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल NAMDEV ACADEMY को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल NAMDEV ACADEMY को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटे के चिन्ह को दबा लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स मिलते रहेंगे। गाइस, एक चीज़ मैं कहना चाहूँगी कि देखिए, इस तरह से हमको नहीं पता चलता है कि आपको किस तरह के वीडियोस की रिक्वायरमेंट है, क्या इम्प्रूवमेंट आप लोगों को चाहिए वीडियोस में। तो आप लोग एक काम किया करो कि जो भी इम्प्रूवमेंट चाहिए और जिस भी टाइप के वीडियोस चाहिए, जिन जिन सब्जेक्ट्स के चाहिए, वो सारे आप हमें कमेंट में लिख के बता दीजिए करें, ताकि उस अकॉर्डिंग उन चीज़ों के वीडियोस हम आपके लिए लेके आ पाएँ अच्छे अच्छे कंटेंट्स के साथ। तो चलो बिना देर किए आज स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए, यहाँ जो पहला क्वेश्चन दिया गया है गाइस, हमें वो दिया गया है कि उस भारतीय एथलीट का हमें नाम बताना है जिसने सेना नोवेहो मेस्ता नेड मेतुजी जो मीट हुई है उसमें 400 मीटर प्रतियोगिता में, अ, 400 मीटर प्रतियोगिता में अपना ही नेशनल रिकॉर्ड तोड़ दिया है। तो गाइस, ये तोड़ा गया है मोहम्मद अनास याहिया के द्वारा। तो क्या आंसर हो जाएगा? ए हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अब देखिए, इसमें इंपॉर्टेंट चीज जानने लायक जो है, इंपॉर्टेंट एडिशनल फैक्ट्स, तो देखिए वो मैं बता देती हूँ कि सबसे पहले हम बात करते हैं गाइस कि ये जो सेना, अ, नोवेहो मेस्तानेड मेतुजी जो मीट हुई वो कहाँ पे हुई। तो देखिए, इसकी अगर मैं बात करती हूँ तो ये हुई सीज रिपब्लिक में। देखो मैं यहाँ लिख देती हूँ, सीज रिपब्लिक में ये हुई है, ठीक है। तो ये यहाँ पे मैंने लिख दिया है सीज रिपब्लिक। तो देखिए यहाँ समझ लीजिएगा, सीज रिपब्लिक में ये हुई है। अब यहाँ का गाइस बात हुई है सीज रिपब्लिक की, अगर मैंने बात कर दी तो सीज रिपब्लिक से रिलेटेड सारी चीज़ मुझे पता होनी चाहिए। तो देखो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो ये सीज रिपब्लिक है इसकी राजधानी क्या है। तो गाइस इसकी राजधानी है प्रेग्यू। तो देखिए मैं यहाँ लिख देती हूँ प्रेग्यू इसकी राजधानी है, ठीक है, प्रेग्यू इसकी राजधानी हो गई। अब नेक्स्ट इसमें बात करते हैं कि जो सीज रिपब्लिक है इसकी मुद्रा क्या है। तो देखिए इसकी मुद्रा की मैं बात करूं तो इसकी मुद्रा है सीज, सीज क्रोना है। क्या है? सीज कोरोना इसकी मुद्रा है। तो ये मैंने यहाँ बता दी है। नेक्स्ट इसमें बात करते हैं, देखो ये सारी चीज़ें हमने देख ली। अब देखो बात किसकी हो रही है, एथलेटिक्स की हो रही है। तो एथलेटिक्स है जो एथलेटिक फेडरेशन ऑफ इंडिया है, इसके बारे में हमें सारी जानकारी होनी चाहिए। तो देखिए एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया है, सबसे पहले मैं बात करूं एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना की, तो गाइस इसकी स्थापना हुई 1946 में। कब हुई? 1946 में। अब मैं बात करती हूँ इसके हेडक्वार्टर की, तो देखिए जो ये एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया है इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर। गाइस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि हम वीडियो देख रहे हैं तो साथ साथ में पेन और कॉपी जरूर रखिएगा, ताकि जो भी मैं एडिशनल फैक्ट्स बताती हूँ उनको आप नोट डाउन करते चलिएगा, क्योंकि जो एडिशनल फैक्ट्स है वो भी इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और जो चीज़ इंपॉर्टेंट है मैं वही यहाँ पे डिस्कस करूँगी। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि किस राज्य सरकार ने अनुसूचित जातियों और जनजा अनुसूचित जनजाति इसके कर्मियों को आ, कर्मियों को अपनी सेवा में पदोन्नति के जो आरक्षण है वो देने का फैसला किया है। तो ये किया है बिहार सरकार है, उसने क्या किया गया है, बिहार सरकार ने अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों हैं इनके जो कर्मी हैं कर्मियों को अपनी सेवाओं में पदोन्नति में आरक्षण देने का फैसला किया है। किसने किया है ये हमने देख ही लिया, बिहार ने किया है। अब देखो गाइस एक चीज़ मैं बताती हूँ, बिहार ने किया तो बिहार से रिलेटेड सारे फैक्ट्स पता होने चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं बिहार की राजधानी की। तो राजधानी क्या होगी? राजधानी होगी पटना हो गई। अब नेक्स्ट यहाँ बात की जाए गाइस सीएम की बात की जाए तो सीएम है नीतीश कुमार, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये नीतीश कुमार हैं इन्होंने क्या किया है, इसकी घोषणा की है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ बात करते हैं गाइस गवर्नर की बात कर लेते हैं। तो गवर्नर है वो है सत्यपाल मलिक। कौन है? सत्य सत्यपाल मलिक यहाँ के गवर्नर है। किसके? बिहार के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी के साथ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की गई है गाइस कि लक्ष्य सेन है, इनका संबंध किस खेल से है? तो देखिए बहुत ज़्यादा जाने माने हस्ती हैं लक्ष्य सेन, जो कि कौन है? बैडमिंटन प्लेयर है। तो क्या आंसर हो जाएगा? बैडमिंटन हमारा आंसर हो जाएगा कि जो ये लक्ष्य सेन है इनका संबंध है बैडमिंटन से। अब देखो हाल ही में इन्होंने क्या किया है कि इंडोनेशिया के जो जाकर्ता में एशियाई जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप हुई, बैडमिंटन की जो चैंपियनशिप हुई, जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप हुई, कहाँ पे हुई? इंडोनेशिया में। देखो एक तो क्वेश्चन ये बन सकता है कि हाल ही में जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप जो हुई वो कहाँ पे हुई? तो कहाँ पे हुई? इंडोनेशिया में हुई अगर देश की बात की जाए तो, और अगर सिटीज़ के नाम दे देता है तो इंडोनेशिया के जाकर्ता में ये हुई है। तो देखिए गाइस यहाँ बात होती है इंडोनेशिया की कि भाई ये जो जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप है वो इंडोनेशिया के अंदर हुई, तो गाइस इंडोनेशिया से रिलेटेड सारे फैक्ट्स हमें पता होना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो ये इंडोनेशिया है इंडोनेशिया, इसकी राजधानी हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो इसकी कैपिटल की बात करते हैं गाइस, तो इसकी कैपिटल है वो जाकर्ता है। क्या है? जाकर्ता इसकी कैपिटल हो जाएगी। अब नेक्स्ट यहाँ बात करते हैं इंडोनेशिया है उसकी करेंसी क्या है। तो गाइस इंडोनेशिया की जो करेंसी है वो है रुपया, ठीक है, ये चीज़ हमने देख ली है। नेक्स्ट यहाँ बात करते हैं कि जो इंडोनेशिया है उसके प्रेसिडेंट कौन है गाइस। तो देखो प्रेसिडेंट की बात करें तो जोको विडोडो, कौन है? जोको विडोडो यहाँ के प्रेसिडेंट है। अब नेक्स्ट चीज देखते हैं क्या क्वेश्चन दे रखे हैं नेक्स्ट हमें। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन कह रहा है कि राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान अनुसंधान और जो ये प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी है, इसने अपनी पाठ्य पुस्तकों में क्या किया है कि भाई ये क्यूआर, देखो मैं यहाँ लिख देती हूँ ये क्यूआर, ठीक है, क्यूआर कोड शुरू करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है इसने। तो जो ये एनसीईआरटी है इसका मुख्यालय हमें बताना है। तो देखिए फिर से समझिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए ये एनसीईआरटी की फुल फॉर्म है राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद, जिसकी बात करें तो इसकी जो ये फुल फॉर्म है इसको हम इंग्लिश में कहेंगे National Council of Educational Research and Training. अब यहाँ बात करते हैं कि भाई इसने क्या किया है हाल ही में कि अपने पाठ्य पुस्तकों के अंदर जो ये क्यूआर कोड होता है इसकी प्रक्रिया इसने शुरू की है। तो हमें क्या करना है, जो ये एनसीईआरटी है इसका हेडक्वार्टर बताना है। तो इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। कहाँ पे है? नई दिल्ली में। अब एक और चीज़ देख लेते हैं कि एनसीईआरटी है इसकी स्थापना कब हुई, तो इसकी स्थापना हुई 1961 में। कब हुई? 1961 में। हेडक्वार्टर हमने देख ही लिया। गाइस बात करते हैं डायरेक्टर की, तो डायरेक्टर नोट डाउन कीजिए आप, डायरेक्टर है डॉक्टर हर्षकेश सनपति, ठीक है। तो ये देख लिया कि भाई डॉक्टर ऋषिकेश जो है सनपति, ये इसके किसके जो एनसीईआरटी है इसके कौन है? डायरेक्टर है। अब बढ़ते हैं इसी के साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो हमें दे रखा है कि किसे उपराष्ट्रपति एवं पंजाब विश्वविद्यालय है इसके कलाधिपति। और अब देखिए यहाँ पे एक चीज आप देखिएगा, मैं यहाँ पे जो ये कलाधिपति है ना, ये कलाधिपति नहीं है, यहाँ पे देखो थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, बस यहाँ पे ये देख ली, यहाँ कू कर लीजिएगा, क्या है? कुलाधिपति, ठीक है। तो जो भाई किसे उपराष्ट्रपति एवं पंजाब विश्वविद्यालय इसके कुलाधिपति एम वेंकैया नायडू है, इसके द्वारा पंजाब विश्वविद्यालय के अगले कुलपति के रूप में नियुक्त किया है? तो गाइस ये किया है राजकुमार को। किसको किया है? राजकुमार को। तो ये हमने देख लिया। बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है वो दे रखा है कि रामचंद्र शिवदेव हैं, इनका हाल ही में निधन हो गया है। किसका हो गया? रामचंद्र शिवदेव का हाल ही में निधन हो गया है। तो ये किस राज्य के पहले वित्त मंत्री थे? तो देखिए एक तो क्वेश्चन इनसे, जो ये ओबिचुरी न्यूज वाले क्वेश्चंस होते हैं गाइस, इनसे एक तो क्वेश्चन बनता है कि भाई जिस व्यक्ति का निधन हुआ है वो किस फील्ड से उसका संबंध है, ये बात बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, है ना। तो अब देखो इसमें तो क्वेश्चन में ही साफ पता चल गया भाई किस फील्ड से इसका संबंध है, पॉलिटिक्स से, ठीक है, क्योंकि ये वित्त मंत्री हैं। अब यहाँ पूछा है कि भाई किस राज्य के वित्त मंत्री हैं, तो ये है छत्तीसगढ़ के। अब छत्तीसगढ़ के हैं तो जरा हम देख लेते हैं कि छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है। तो गाइस छत्तीसगढ़ की राजधानी की मैं बात करती हूँ तो रायपुर है, ये रायपुर है, ये छत्तीसगढ़ की राजधानी है। नेक्स्ट यहाँ बा-, बात करती हूँ कि जो ये रामचंद्र, अ, शिवदेव है, इनका निधन हो गया है, तो ये कितने वर्ष के थे? तो गाइस ये थे 88 ईयर्स के। हमने इसकी राजधानी देख ली है छत्तीसगढ़ की। और बात करते हैं छत्तीसगढ़ के सीएम की, तो रमन सिंह यहाँ के सीएम है, कहाँ के? छत्तीसगढ़ के। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी के साथ। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया गया है कि देखो एक सेकेंड, किसने गुरुग्राम में राष्ट्रव्यापी, अ, कार्यापन के लिए छात्र पुलिस कैडेट है एसपीसी इसका आरंभ किया है? फिर से देखिएगा गाइस क्वेश्चन क्या है कि किसने गुरुग्राम में राष्ट्रव्यापी कार्यान्वयन, अ, के लिए जो छात्र पुलिस कैडेट है इस कार्यक्रम का आरंभ किया है। तो गाइस ये जो है छात्र पुलिस कैडेट एसपीसी कार्यक्रम, तो ये शुरू किया गया राजनाथ सिंह के द्वारा। कहाँ पे शुरू किया? गुरुग्राम में। अब गाइस बात करते हैं गुरुग्राम की, तो देखो गुरुग्राम पड़ता है हरियाणा के अंदर, और इस गुरुग्राम में इसका पहले नाम था गुड़गांव, जिस गुड़गांव का नाम चेंज करके गुरुग्राम रख दिया है। अब देखिए ये हमने चीज़ देख ली कि भाई राजनाथ सिंह है, इन्होंने गुरुग्राम में राष्ट्रव्यापी कार्यान्वयन छात्र पुलिस, इसके लिए भाई राष्ट्रव्यापी कार्यान्वयन के लिए क्या किया है, छात्र पुलिस कैडेट का कार्यक्रम आरंभ किया है। तो देखिए एक चीज़ मैं बताती हूँ कि जो ये राष्ट्रव्यापी कार्यान्वयन के लिए जो, अ, छात्र पुलिस कैडेट कार्यक्रम जो शुरू किया है राजनाथ सिंह ने, तो जो राजनाथ सिंह की बात की जाए तो गाइस राजनाथ सिंह है कौन? तो देखिए जो कैबिनेट मिनिस्टर की बात की जाए तो ये केंद्रीय मंत्री हैं, किस चीज़ के लिए? केंद्रीय गृह मंत्री। गाइस बात करते हैं राजनाथ सिंह की कॉन्स्टिट्यूएंसी की, तो इनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है लखनऊ यूपी में। तो ये चीज़ हमने देख ली है। बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि किसने दिल्ली के चांदनी चौक में वायु गुणवत्ता और मौसम मौसम पूर्वानुमान सफर की सबसे उन्नत प्रणाली का उद्घाटन किया है। तो ये किया है हर्षवर्धन ने किया है। अब यहाँ बात करते हैं गाइस हर्षवर्धन की हम बात करते हैं तो जो हर्षवर्धन है वो है केंद्रीय मंत्री हैं science and technology, earth science, environment, forest और जो क्लाइमेट चेंज है इसके ये केंद्रीय मंत्री हैं। फिर बात करते हैं इसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी की, तो जो हर्षवर्धन है इनकी कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात करें तो इसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है चांदनी चौक में, चांदनी चौक न्यू दिल्ली। तो ये चीज़ हमने देख ली है। बढ़ते इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिएगा इस यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है कि कितने युवाओं का चयन खेलो इंडिया प्रतिभा विकास योजना है इसके तहत संपूर्ण छात्रवृत्ति के लिए किया गया है। तो जो खेलो इंडिया प्रतिभा विकास योजना के तहत 734 युवा हैं, स्टूडेंट्स हैं, कितने हैं? 734। तो इनका चयन किया गया है संपूर्ण छात्रवृत्ति के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया गया है हमें, देखो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इससे रिलेटेड जो भी मैं एडिशनल फैक्ट बताऊं उनको नोट डाउन कीजिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन कह रहा है कि सरकार ने हाल ही में क्या किया है, एक योजना जारी की है। कौन सी योजना कि भाई जो ये योजना चल पहले से रही है लेकिन इसमें कुछ चीज़ें चेंज की हैं, वो क्या की हैं देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि भाई सरकार ने जो ये सुकन्या सम, समृद्धि योजना है, कौन सी सुकन्या समृद्धि योजना, तो इसके तहत क्या किया है कि भाई खातों में न्यूनतम राशि है जो कि पहले एक हज़ार थी उसको घटाकर अब कितना कर दिया है। तो भाई जो ये सुकन्या समृद्धि योजना है इसमें क्या था, पहले जो जमा राशि है वो न्यूनतम जमा राशि एक हज़ार होनी चाहिए थी, लेकिन अब इसको घटाकर कर दिया है ढाई सौ रुपये यानी टू फिफ्टी रुपीज़। अब यहाँ बात करते हैं गाइस सुकन्या समृद्धि योजना की बात हुई है, तो यहाँ बात करते हैं सुकन्या समृद्धि खाता योजना है, इसके बारे में हम बात करते हैं कि भाई किस तरह से क्या-क्या इसमें एडवांटेज है। तो देखिए सबसे पहले सुनिए इसके लिए क्या-क्या चीज़ें इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहली चीज़ है सुकन्या समृद्धि योजना में, तो उसमें यह है कि भाई अधिकतम आयु जो कन्या की होनी चाहिए ना, एक भाई लड़की की जो आयु होनी चाहिए अधिकतम वो दस साल होनी चाहिए। कितने? दस साल, यानी दस साल तक की आयु की जो लड़कियां हैं वो ये सुकन्या समृद्धि खाता योजना है इसके तहत अपना खाता खोल सकती हैं।
नेक्स्ट चीज़ है इसमें कि हर लड़की के लिए भी लिए केवल एक ही खाता होना चाहिए। नेक्स्ट इम्पोर्टेंट चीज़ बताते हैं कि दो, देखिए ये तो देख लिया कि भाई हर लड़की के लिए एक ही खाता होना चाहिए। नेक्स्ट है कि खाता धारक जो है वो 18 वर्ष, कितने? 18 वर्ष की कंप्लीट हो जाए, मतलब 18 वर्ष की उसकी आयु हो जाए, तो उसके बाद क्या है कि भाई उसकी जो कुल राशि जो जमा की हुई है उसका वो अधिकतम अधिकतम 50 परसेंट, कितना? ज़्यादा से ज़्यादा वो 50 परसेंट प्राप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट यहाँ देखते हैं कि खाता धारक है अगर इस खाते को बंद कराना चाहे तो वो कब बंद करा सकता है? तो वो बंद करा सकता है 21 वर्ष के बाद में, जब वो कंप्लीट 21 इयर्स की हो जाए उसके बाद ही इस खाते को बंद किया जा सकता है। नेक्स्ट बात की जाए कि ये जो खाता है वो पोस्ट ऑफिस और जो अधिकृत बैंक है उनमें भी ये खोला जा सकता है। अब ये देखो एक और इम्पोर्टेंट चीज़ ये देख लेते हैं कि इस योजना के तहत जो अधिकतम जमा राशि कितनी होनी चाहिए। तो देखिए अधिकतम जो जमा राशि है वो एक लाख पचास हजार रुपया होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है कि कितने पदक भारत ने नई दिल्ली में जूनियर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप है इसमें जीते। तो गाइस दिल्ली में जो ये जूनियर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप हुई है नई दिल्ली में, और इसमें क्या है कि जो ये जूनियर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप हुई इसमें भारत ने टोटल जीते आठ पदक जीते। अब आठ पदक जीते तो इनमें से देखो दो तो गोल्ड, तीन सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज। ठीक है, ये चीज हमने बता दी है। बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है कि किसको 2017 All India Football Federation A I F F player of the year के रूप में नामित किया है। तो देखिए 2017 के लिए जो All India Football Federation player of the year के रूप में जिन्हें नामित किया है वो किया है सुनील छेत्री को। तो यहाँ बी हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखिए एक चीज बताते हैं कि जो ये बाईचुंग भूटिया हैं जो कि फुटबॉल प्लेयर हैं, उनके बाद में उन मतलब कि पहले नंबर पे वो हैं और उनके बाद में 100 इंटरनेशनल गेम्स खेलकर जो ये सुनील छेत्री हैं ये भारत के सेकंड इंडियन फुटबॉल प्लेयर बन गए हैं। बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि किस शहर में हरियाणा सरकार है इसने एक सांस्कृतिक केंद्र स्थापित करने का फैसला लिया है। तो ये किया है गुरुग्राम में इसे स्थापित करने का फैसला लिया है। तो आंसर हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा। अब देखिए यहाँ बात हुई है गुरुग्राम की, तो गुरुग्राम पड़ता है हरियाणा में। हरियाणा की बात करते हैं तो गाइस हरियाणा की जो राजधानी है वो है चंडीगढ़, और जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं वो है मनोहर लाल खट्टर। और बात करते हैं नेक्स्ट कि भाई ये देखो इसकी राजधानी हमने देख ली है। अब नेक्स्ट इसमें मैं बात करती हूँ कि पंजाब की, तो पंजाब की राजधानी भी क्या है, पंजाब की राजधानी भी है चंडीगढ़, ठीक है। ये चीज़ें हमने देख ली है। बढ़ते गए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि किसको ब्रिटेन की यूनिवर्सिटी ऑफ ईस्ट एंग्लिया द्वारा सिविल लॉज में मानद उपाधि से सम्मानित किया है। तो जो ये सिविल लॉज है इसमें मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है किसके द्वारा, जो ये ब्रिटेन की यूनिवर्सिटी ऑफ ईस्ट एंग्लिया है इसके द्वारा। तो ये किसे किया गया है, तो गाइस ये किया गया है अशोक मुखर्जी को। तो क्या आंसर हो जाएगा, ए हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अब देखिए इससे रिलेटेड थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज जानिएगा कि जो ये संयुक्त राष्ट्र है, संयुक्त राष्ट्र में जो भारत के पूर्व राजदूत थे ये कौन, अशोक मुखर्जी। तो इनको ब्रिटेन के द्वारा जो शीर्ष विश्वविद्यालय है इनके मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करती हूँ तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है कि think tank public affairs centre PAC द्वारा जो पीएसी के द्वारा जो जारी की गई है सार्वजनिक मामलों की जो सूचकांक जारी की गई है 2018 की, उसके अनुसार कौन सा राज्य है, कौन सा राज्य राज्यों के शासन व्यवस्था के मामले में देश में अव्वल है, यानी टॉप पे है, ठीक है। तो अब ये बात की गई है, फिर से देखिएगा क्वेश्चन समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि एक सेकंड देखिएगा, क्वेश्चन कह रहा है कि जो ये think tank public affairs centre जिसे कहते हैं पीएसी, इसके द्वारा जो जारी की गई है एक सूचकांक 2018, 2018 की, उसके अनुसार भाई कौन सा राज्य राज्यों के शासन व्यवस्था है इसके मामलों में अव्वल है, तो ये है केरल। तो क्या आंसर हो जाएगा गाइस, यहाँ पे आंसर हो जाएगा सी हमारा आंसर हो जाएगा। अब यहाँ बात करते हैं केरल की, तो केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम, और जो मुख्यमंत्री की बात करें तो वो है श्री पिनारी, क्या है, पिनारी विजयन, यहाँ के क्या है मुख्यमंत्री है। गाइस नेक्स्ट यहाँ बात करते हैं कर्नाटक की बात करते हैं, तो कर्नाटक है, इसकी जो राजधानी है वो है बेंगलुरु है। और नेक्स्ट यहाँ बात की गई गाइस मिजोरम की बात की गई है, तो मिजोरम की जो राजधानी है वो है ऐजवाल है। फिर यहाँ बात की गई है उड़ीसा की बात की गई है, तो उड़ीसा की जो राजधानी है वो है भुवनेश्वर। बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि नई और नवीन नवीकरण ऊर्जा मंत्रालय के स्पिन पोर्टल के अनुसार भारत में रूफटॉप सोलर इंस्टॉलेशन एक गीगावाट है, ये पार कर लिया है। तो ये कौन, इसमें कौन सा राज्य है जो कि टॉप पोजीशन पे है? तो ये है महाराष्ट्र है, ठीक है। तो ये चीज़ हमने देख ली है कि इसका क्या आंसर हो जाएगा, सी हमारा इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए इसमें बात करते हैं महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र की जो राजधानी है वो है मुंबई है और मुख्यमंत्री श्री देवेंद्र फडणवीस। नेक्स्ट यहाँ देखते हैं गाइस हरियाणा की बात करें तो हरियाणा की राजधानी कौन सी है? हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़। और यहाँ बात करते हैं आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश की राजधानी है हैदराबाद। देखो अभी प्रेजेंटली तो हैदराबाद है, लेकिन बाद में इसकी राजधानी बदलकर अमरावती हो जाएगी। बात करते हैं गाइस हैदराबाद की, तो हैदराबाद है वो तेलंगाना की राजधानी बनेगी। नेक्स्ट यहाँ बात की गई है गाइस गुजरात की, तो गुजरात की राजधानी हो जाएगी गांधीनगर। तो ये सारी चीज़ें हमने देख ली हैं। इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है कि किस कंपनी ने नागपुर में एरोस्पेस और रक्षा केंद्र की स्थापना के लिए विदर्भ रक्षा इंडस्ट्रीज एसोसिएशन VDIA के साथ साझेदारी की है। तो ये की है टाटा टेक्नोलॉजी ने। यानी कि क्या हो गया है कि जो ये टाटा टेक्नोलॉजी और जो ये विदर्भ रक्षा इंडस्ट्रीज है इनके बीच में एक जो ये एरोस्पेस नागपुर में जो एरोस्पेस है इसकी इसके लिए इसके और जो ये रक्षा केंद्र की जो स्थापना है इसके लिए क्या किया है कि भाई विदर्भ रक्षा इंडस्ट्रीज एसोसिएशन VDIA और जो ये टाटा टेक्नोलॉजी है इनके बीच में एक समझौता ज्ञापन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिएगा इस नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया गया है कि न्यायमूर्ति ताहिरा सफदर को किस उच्च न्यायालय की पहली मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है? तो ये किया गया है पाकिस्तान की। तो देखो ये न्यायमूर्ति ताहिरा सफ सफदर है, इसको जो पाकिस्तान उच्च न्यायालय है उसकी पहली मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है। ये हमने देख लिया। बात करते गए इस पाकिस्तान की, पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद और यहाँ की पाकिस्तान की जो मुद्रा है वो है रुपी। और प्रेसिडेंट की बात करते हैं तो पाकिस्तान की जो प्रेसिडेंट है वो है ममनून हुसैन। और जो chief justice of Pakistan, Pakistan के जो चीफ जस्टिस हैं उसकी बात करें तो वो है साकिब निसार। तो बढ़ते गए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है वो दे रखा है कि किसको advertising agencies association of India life time achievement है इसके लिए सम्मानित किया जाएगा। तो देखो ये राम सहगल है, इनको advertising agencies association of India life time achievement है इसके लिए सम्मानित किया जाएगा। किसको? राम सहगल को। अब बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है वो दे रखा है कि जो ये लुइस हैमिल्टन है इन्होंने हाल ही में क्या किया है, जर्मन जर्मन ग्रांड प्रिक्स हुआ उसका खिताब इन्होंने जीत लिए जीत लिया है, ठीक है। तो जो ये लुइस हैमिल्टन है ये किस देश के हैं? तो गाइस ये है यूके के। अब देखो इससे नोट डाउन कीजिएगा, इससे इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें मैं बता रही हूँ कि अब देखो यहाँ पे इस क्वेश्चन में साफ कर दिया कि भाई जर्मन क्या, क्या बोला है साफ साफ कि भाई जर्मन ग्रांड प्रिक्स जो हुआ है ये खिताब इन्होंने अपने नाम कर लिया। किसने? लुइस हैमिल्टन ने। तो यानी जो ये लुइस हैमिल्टन है ये रह गए, ये आ गए फर्स्ट पोजीशन पे। गाइस बात करते हैं सेकंड पोजीशन की, तो नोट डाउन कीजिएगा <clears throat> सेकंड पोजीशन पे जो है वो है वोल्टेरी बोटास जो कि मर्सिडीज के ड्राइवर है। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस थर्ड पोजीशन की, तो थर्ड पोजीशन में है किमी रेकोनेन जो कि फरारी के ड्राइवर है। तो ये चीज़ हमने देख ली है। बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो दे रखा है कि भाई भारत ने रवांडा को कितने मिलियन क्रेडिट लाइन दी है? तो ये दी है 200 मिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन दी है। किसने दी है? भारत ने दी है। किसको दी है? रवांडा को दी है। गाइस यहाँ बात हुई है रवांडा की, तो रवांडा की राजधानी किगाली, कौन सी है? किगाली। और जो करेंसी है, मुद्रा है रवांडा की, वो है फ्रैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस। तो यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि किस राज्य सरकार ने ग्रीन महानदी मिशन है इसे लॉन्च किया है। तो जो ग्रीन महानदी मिशन है ये लॉन्च किया गया है उड़ीसा के द्वारा। किसके द्वारा किया गया है? उड़ीसा के द्वारा। अब देखो एक चीज मैं बताना चाहूंगी, बात हुई है यहाँ उड़ीसा की, तो देखो उड़ीसा की बात हुई तो उड़ीसा की जो राजधानी है वो है भुवनेश्वर। कौन सी है? भुवनेश्वर। और जो मुख्यमंत्री है उड़ीसा के, नोट डाउन कीजिए, नवीन पटनायक है, वो उड़ीसा के कौन है? मुख्यमंत्री हैं। और राजधानी है भुवनेश्वर। अब बात करते हैं पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़, हरियाणा की राजधानी है चंडीगढ़ और राजस्थान की राजधानी जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इस पे मार्क कर सकते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखो क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय है, इसने किस प्रतियोगिता का शुभारंभ किया है जिससे लोगों को सपोर्ट करे और एक टैगलाइन का सुझाव दे। तो जिससे क्या होगा कि भाई लोगों को सपोर्ट करे और एक टैगलाइन का सुझाव करे। तो ये जो कार्यक्रम है ये किस प्रतियोगिता, भाई कौन सी प्रतियोगिता है उसने इस कार्यक्रम का शुभारंभ किया। तो गाइस इसकी बात करें तो ये किया गया है हैश चाइल्ड लाइन 1098 के द्वारा। तो ये एक प्रतियोगिता है हैश चाइल्ड लाइन 1098, इसके द्वारा क्या है कि भाई लोगों को सपोर्ट करे और एक टैगलाइन दे, ये सुझाव इसके द्वारा दिया जाएगा। अब देखो इसकी बात करते हैं, इसके जो मेन उद्देश्य की बात की जाए तो गाइस इसका मेन उद्देश्य क्या है कि जो ये चाइल्ड लाइन 1098 है इसके द्वारा बच्चों की सहायता की जाएगी। तो ये बच्चों की सहायता के लिए एक आपातकाल फोन सेवा है जो कि बिल्कुल पूरी तरह से निःशुल्क है और 24 घंटे उपलब्ध है, ठीक है, ये चीज़ ये है। अब देखो ये इसका शुभारंभ कब किया गया? तो गाइस इसका शुभारंभ किया गया 30 जुलाई को। कब किया गया? 30 जुलाई को। और 30 जुलाई को ही क्यों? तो देखो 30 जुलाई को मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस जो मनाया जाता है उस, उस दिन के मौके पर इसी प्रतियोगिता को आयोजित किया गया। तो ये चीज़ हमने देख ली है। अब बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें दिया गया है वो दिया गया है कि किसको मैक्स फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड है इसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है। तो ये किया गया है अनलजीत सिंह को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, या नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है भारतीय वायुसेना रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स के साथ में पहली बार किस अभ्यास में भाग ले रही है? तो जो ये भारतीय वायुसेना है वो रॉयल ऑस्ट्रेलियन है, रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स है, इसके साथ पहली बार किसी अभ्यास में भाग ले रही है। तो हमें उस अभ्यास का नाम बताना है जिसमें भारतीय वायुसेना रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स के साथ में भाग ले रही है। तो गाइस ये ले रही है पिच ब्लैक 18 में। तो ये हमने देख लिया है। अब देखिए यहाँ बात हुई है गाइस ऑस्ट्रेलिया की बात हुई है, क्योंकि ये ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलियन जो ये एयरफोर्स, ये रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स है, ये अभ्यास है ऑस्ट्रेलिया की। तो गाइस यहाँ बात हुई है ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा और मुद्रा है डॉलर। पीओ, पीएम की बात करें प्राइम मिनिस्टर यानी प्रधानमंत्री की, तो यह है मालको, मालकोलम टर्नबुल, इसके क्या है पीएम है, प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि हाल ही में क्या किया है कि भाई कुछ चेंजेस चेंज कर दिए गए हैं किन में, कि भाई ओलंपिक पदम, ओलंपिक पदक विजेता थे उनको जो पेंशन दी जाती थी उसमें कुछ चेंज हुआ है। तो उसी के ऊपर एक क्वेश्चन लिया गया है। क्वेश्चन कह रहा है कि अब ओलंपिक पदक विजेता हैं इनको प्रति माह कितने रुपए की पेंशन दी जाएगी? तो गाइस ये दी जाएगी बीस हजार रुपए की पेंशन दी जाएगी। अब देखिए इसकी घोषणा किसने की है, तो इसकी घोषणा की है खेल मंत्री ने। खेल मंत्री कौन है? भारत के खेल मंत्री की बात करें तो राज्यवर्धन सिंह राठौर, उन्होंने इसकी घोषणा की है। और उनका, उनका कहना क्या है कि भाई उन्होंने घोषणा की है कि सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय पदक जीतने वाले और जो सक्रिय खेलों से सेवानिवृत्त खिलाड़ी जो हैं उनकी जो पेंशन है उसकी दर एक अप्रैल से, कब से? एक अप्रैल से, एक अप्रैल से दुगनी, दुगना कर दिया है। तो ये चीज़ हमने देख ली है। बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि नीति आयोग ने आकांक्षी जिला कार्यक्रम हेतु सामाजिक संस्था के साथ में समझौता किया है। तो ये किसके साथ में किया गया है? जो ये नीति आयोग है इसने आकांक्षी जिला कार्यक्रम हेतु जो ये लुयापिन फाउंडेशन है इसके साथ में समझौता किया है। अब देखिए यहाँ बात हुई है गाइस नीति आयोग की बात हुई है, तो नीति आयोग से रिलेटेड सारे फैक्ट देखते हैं। सबसे पहले यहाँ बात करते हैं नीति, ये नीति आयोग है इसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले गाइस नीति आयोग है, इसकी फुल फॉर्म नोट डाउन कीजिएगा, national institution for transforming India. फिर से बोल रही हूँ, नोट डाउन कीजिएगा, national institution for transforming India इसकी फुल फॉर्म है। और इसके जो है सीईओ, सीईओ की बात करें तो सीईओ है नीति आयोग के अमिताभ कांत, और उपाध्यक्ष की बात करें तो राजीव कुमार नीति आयोग के उपाध्यक्ष है। बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए गाइस यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है वो दे रखा है कि भारत को तेल आपूर्ति करने के मामले में सऊदी अरब है इसको पीछे छोड़कर, यानी इसको पछाड़ कर कौन सा देश है जो दूसरे नंबर पर पहुंच गया है? तो गाइस ये है ईरान। ईरान ने क्या है कि सऊदी अरब, सऊदी अरब है इसको पछाड़ दिया है, इसको पीछे छोड़ दिया है और इसको पीछे छोड़कर ये दूसरे नंबर पर आ गया है। ठीक है, तो यहाँ आंसर ए हो जाएगा। अब देखिए बात करते हैं कि भाई टॉप पोजीशन पे कौन है, तो देखो इराक है वो भारत के कच्चे तेल की आपूर्ति करने वाला सबसे शीर्ष देश बन गया, यानी टॉप पोजीशन वाला। बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है कि ये देखिए क्वेश्चन है कि निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट संशोधन विधेयक 2017 के अनुसार चेक बाउंस होने की स्थिति में मामला अदालत में जाने पर जो चेक जारी करने वाले हैं उनके ऊपर कितने प्रतिशत का दंड ब्याज देना पड़ेगा? तो गाइस ये देना पड़ेगा 20% का दंड ब्याज देना पड़ेगा। तो क्या आंसर हो जाएगा? ए हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। ये चीज हमने देख ली है। बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है वो दिया हुआ है, देखो ये क्वेश्चन ऑलरेडी कवर हो गया है, पर फिर से देख लेते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है क्योंकि इस प्रकार भी ये क्वेश्चन आ सकता है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि आपको पता है कि खेलों से संबंधित एक क्वेश्चन श्योर आता है। तो देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि जर्मन ग्रैंड प्रिक्स 2018 हुए, उसमें कौन से खिलाड़ी हैं जिन्होंने ये जर्मन ग्रैंड प्रिक्स 2018 ये जीत लिया है? तो गाइस ये जीत लिया लुइस हैमिल्टन ने, और ये कहाँ के हैं? ये यूके के हैं जो कि मर्सिडीज के ड्राइवर हैं। तो अब ये हमने देख लिया भाई इन्होंने जीत लिया, तो ये आ गए फर्स्ट पोजीशन पे। ठीक है, फर्स्ट पोजीशन का हमने देख लिया कि भाई लुइस हैमिल्टन है वो फर्स्ट पोजीशन पे आ गए। गाइस यहाँ बात करते हैं हम सेकंड पोजीशन की। तो देखिए सेकंड पोजीशन पे है वोल्टेरी बोटास। ठीक है, तो जो ये वोल्टेरी बोटास है ये सेकंड पोजीशन पे है। ठीक है, अब बात करते हैं थर्ड पोजीशन की। तो थर्ड पोजीशन पे जो किमी रायकोनन है ये है थर्ड पोजीशन पे। जो किमी रायकोनन की बात करें तो ये फरारी के ड्राइवर हैं और जो ये वोल्टेरी बोटास है ये मर्सिडीज के ड्राइवर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है वो दे रखा है कि भारत की पोषण चुनौतियों पर राष्ट्रीय परिषद की दूसरी बैठक है वो किस शहर में आयोजित की गई। तो गाइस जो भारत की पोषण चुनौतियों की जो राष्ट्रीय परिषद की जो दूसरी बैठक आयोजित की गई वो की गई नई दिल्ली में। कहाँ पे की गई? नई दिल्ली में। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है कि दसवां ब्रिक्स सम्मेलन हुआ जो कि कब हुआ? 25 से 27 जुलाई जुलाई 2018 के बीच में ये ब्रिक्स सम्मेलन हुआ। कौन सा इसका एडिशन रहा? टेंथ एडिशन। देखो क्वेश्चन इससे इस प्रकार भी आ सकता है कि इस वर्ष यानी कि 2018 का जो ब्रिक्स सम्मेलन हुआ उसका इस वर्ष यानी 2018 में ये कौन सा एडिशन था? तो क्या आंसर होगा? टेंथ एडिशन। ठीक है, तो अब यहाँ क्वेश्चन क्या पूछा है? अब पूछा गया है कि भाई ये जो दसवां तो एडिशन हो गया, तो ये दसवां ब्रिक्स सम्मेलन हुआ जो कि कब हुआ? सॉरी ट्वेंटी फिफ्थ से ट्वेंटी सेवन जुलाई को। तो ये कहाँ पे आयोजित हो रहा है? तो गाइस ये हुआ कहाँ पे? ये हुआ जोहान्सबर्ग में। कहाँ पे हुआ? जोहान्सबर्ग में। तो यहाँ हमारा आंसर जो है वो बी हमारा आंसर हो जाएगा। बढ़ते गए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है वो हमें दे रखा है कि भारत ने कारगिल दिवस है उसकी कौन सी वर्षगांठ मनाई है। तो इस बार यानी कि 2018 में जो ये कारगिल दिवस है इसकी जो वर्षगांठ मनाई गई है कौन सी मनाई गई है? ये मनाई है नाइनटीन्थ वर्षगांठ। तो क्या आंसर हो जाएगा? ए हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। गाइस यहाँ बात करते हैं कि देखिए 26 जुलाई 1919 को क्या हुआ था। देखिए मैं लिख रही हूँ 26 जुलाई 26 जुलाई 1999, ठीक है, 26 जुलाई 1999 को क्या हुआ था? कारगिल युद्ध में भारत ने क्या की थी? विजय हासिल की थी, ठीक है। और जो ये कारगिल युद्ध जो हुआ था तो उस समय क्या हुआ था कि ये बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे हुआ था कि भाई 18,000 फीट की ऊंचाई पर ये लड़ाया लड़ा गया था। ये हमने देख लिया। बढ़ते गए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो दे रखा है कि निवेश को, निवेश मतलब क्या हो गया, निवेश की बात करते हैं गाइस, तो निवेश है ये निवेश खा गया है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट को। तो जो ये निवेश है इसको बढ़ावा देने के लिए इन्वेस्टमेंट इंडिया और किसके बीच में समझौता ज्ञापन हुआ है? तो इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने के लिए इन्वेस्टमेंट इंडिया और जो बिजनेस फ्रांस है इनके बीच में समझौता हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है वो दे रखा है कि किसानों की आय बढ़ाने के लिए जो ये दिल्ली सरकार है इसके द्वारा कौन सी योजना आरंभ की गई है? तो गाइस ये की गई है सोलर योजना, और जो ये सोलर योजना है इसमें टॉप पोजीशन पे है महाराष्ट्र, ठीक है। तो ये हमने देख लिया। अब बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो दे रखा है कि किस राज्य में देश का पहला पूर्ण रूप से महिलाओं वाला समर्पित होटल, महिलाओं को समर्पित महिलाओं को समर्पित होटल आरंभ किए जाने की घोषणा की है। भाई कौन सा वो राज्य है जिसके अंदर पूरी तरह से यानी पूर्ण रूप से महिलाओं को समर्पित होटल आरंभ किया जाएगा? तो ये घोषणा की गई है भाई कि ये आयोजित किया जाएगा कहाँ पे? केरल में। तो क्या आंसर हो जाएगा? ए हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो देखिए एक चीज़ मैं बताना चाहूँगी कि केरल की केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है और जो सीएम की बात करें तो वो है पिनाराई विजयन और जो गवर्नर की बात करें गाइस तो गवर्नर है पलानी स्वामी सतसियम। ठीक है, ये चीज़ आप देख लीजिएगा। अब बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रही हूँ साथ के साथ आप नोट डाउन कीजिएगा क्योंकि ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए वीकली जो करंट अफेयर का वीडियो होता है वो थोड़ा लेंथी होता है, बट इसमें लेंथी इसलिए होता है क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं और सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इसलिए इनको ध्यान से देखा कीजिए ताकि सारी चीज़ें आपके कवर होती चले। देखो क्वेश्चन पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो देखिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं यहाँ पे, तो जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो आप मार्क्स मार्क कर सकते हैं इसे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कह रहा है कि जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2018 है वो कितने भारतीयों को दिया गया? तो गाइस ये रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2018 है ये दिया गया है दो भारतीयों को। कितनको दिया गया? कितने भारतीयों को दिया गया? दो भारतीयों को। अब देखो ये दो भारतीयों को दिया गया तो मैं इनके नाम बताती हूँ, नोट डाउन कीजिएगा। पहले जो भारतीय है जिनको ये रमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया वो दिया गया भारत वाटवानी और सेकंड ये दिया गया सोनम वांगचुक को। ये दो भारतीय हैं जिनको ये रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2018 से नवाजा गया है, भारत वाटसानी और सोनम वांगचुक को। अब देखो यहाँ बात करते हैं रमन मैग्सेसे पुरस्कार की, तो इसकी जो स्थापना हुई थी, इसको शुरू किया गया था वो किया गया था 1975 से। कब किया गया था? 1975 से। नेक्स्ट यहाँ देखते हैं गाइस कि एक क्वेश्चन ये आ जाए कि भाई भारत में सबसे पहले रमन मैग्सेसे पुरस्कार है वो किसे दिया गया है? तो नोट डाउन कीजिए, ये दिया गया है आचार्य अविनोवा अविनोवा भावे को। ठीक है, अब बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है ये 25 जुलाई 2018 को किस देश की सांसद को संबोधित करने वाले प्रथम भारतीय प्रधानमंत्री बन गए? तो ये है युगांडा। तो क्या आंसर हो जाएगा? ए हमारा आंसर हो जाएगा कि भाई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं ये 25 जुलाई 2018 को युगांडा देश है इसकी संसद को संबोधित करने वाले प्रथम भारतीय प्रधानमंत्री बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं गाइस, तो क्वेश्चन दिया गया है कि ओडिशा सरकार है इसके द्वारा पर्यावरण हितैषी किस अभियान की शुरुआत की गई है? तो ये की गई है ग्रीन महानदी मिशन की। देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि हाल ही में काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज में है। तो देखिए अब बात करते हैं कि भाई इसमें सबसे ज़्यादा, इसमें जो देखो सबसे इम्पोर्टेंट तो चीज़ है कि भाई कितने करोड़ रुपए की परियोजनाएं इसमें शुरू की गई है। तो गाइस देखिए इसके अंदर साठ हजार, साठ हजार करोड़ की परियोजनाएं इसमें शुरू की गई हैं। और इनके तहत क्या होगा, देखो इनके तहत ये होगा कि महानदी और उसकी जो सहायक नदियां हैं ना उनके साथ, उनके साथ दो करोड़ पौधे लगाए जाएंगे। तो जिससे क्या होगा, इसका जो मुख्य उद्देश्य की बात करें तो ये है कि भाई ये जो दो हज़ार करोड़ पौधे लगाएंगे तो उससे क्या होगा कि जो नदी है उनके किनारों पर मिट्टी के कटाव को रोका जा सकेगा और आरक्षित भूजल है उसको और ज़्यादा मूल्यवान बनाया जा सकेगा। बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि छठवीं भारत ब्रिटेन, भारत और ब्रिटेन के बीच में विज्ञान और नवाचार परिषद की जो बैठक हुई वो कहाँ पे आयोजित हुई? तो गाइस ये हुई नई दिल्ली में। कहाँ पे हुई? नई दिल्ली के अंदर। अब देखो इसमें हुआ क्या कि भाई दोनों देशों के बीच में यानी कि भारत और ब्रिटेन के बीच में विज्ञान और प्रौद्योगिकी सहयोग पर कई मुद्दों पर इसके कई मुद्दों पर इस बैठक में चर्चा की गई। बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है वो दे रखा है कि फॉर्चून की चालीस युवा प्रभावशाली लोगों की जो सूची है उसमें भारतीय मूल के कितने लोग शामिल है? तो गाइस ये है भारतीय मूल के चार लोग शामिल, यानी कि जो फॉर्चून की जो चालीस युवाओं की प्रभावशाली लोगों की जो सूची जारी की गई है उसमें भारतीय मूल के चार लोग शामिल हैं। ठीक है, अब यहाँ बात करते हैं, देखो सबसे पहले तो भाई फर्स्ट पोजीशन किनको दी गई, नोट डाउन कीजिएगा। इंस्टा इंस्टाग्राम के सह संस्थापक और जो सीईओ हैं जिनका नाम है केविन सिस्ट्रॉम और फेसबुक के संस्थापक जिनका नाम है मार्क जुकरबर्ग, इन दोनों को प्रथम पोजीशन दी गई है। और ये हमने देख ही लिया गया है कि भाई हमारे भारतीय मूल के चार लोग शामिल हैं, तो इनके नोट डाउन कीजिएगा इस नाम। तो देखो दिव्या सूर्यदेवरा जिनको फोर्थ रैंक मिली है, किसकी? ये है जनरल मोटर्स की सीएफओ है। फिर है नेक्स्ट सेकंड है अंजलि अंजलि सूद जो कि वीएमओ वीएमओ की सीईओ है जिनको फोर्टीन्थ रैंक दी गई है। फिर है बैजू भट्ट जिनको चौबीसवीं रैंक मिली है। और फिर जो ये बैजू भट्ट है वो है रॉबिनहुड की सह संस्थापक हैं और सह सीईओ हैं। फिर है अनु जिनको अनु दुग्गल की बात करें तो इनको बत्तीसवां स्थान मिला है। जो जो ये अनु दुग्गल है, ये है महिला संस्थापक निधि की संस्थापक साथी। तो गाइस अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है। देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है वो दे रखा है कि हाल ही में किस राज्य का नाम बदलने हेतु विधानसभा में प्रस्ताव पारित हो गया है। तो भाई कौन सा राज्य है जिसका नाम बदलने के लिए विधानसभा में प्रस्ताव पारित हुआ है? तो ये है पश्चिम बंगाल। तो देखिए पश्चिम बंगाल है, इसका नाम बदलने के लिए विधानसभा में प्रस्ताव पारित हो गया है। तो अब देखो यहाँ बात करते हैं भाई नए नाम की कि नया नाम क्या रखे जाने का प्रस्ताव किया है। तो इसका नया नाम रखा जाने का जो प्रस्ताव किया है वो किया है बांग्ला। क्या है? बांग्ला। कि भाई नया नाम जो रखा जाए वो बांग्ला रखा जाए। अब ऐसा क्यों हुआ है? देखो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्यों हुआ है ऐसा? इसलिए हुआ है कि भाई जो पश्चिम बंगाल सरकार है उसका कहना है कि जो ये पश्चिम बंगाल है इसका जो नाम है, अगर मतलब कि राज्यों की अल्फ़ाबेटिकली सूची बनाई जाती है उसमें हमेशा जो पश्चिम बंगाल का नाम है वो लास्ट में आता है। तो इसलिए इन्होंने ये डिसाइड किया है इसका नाम बदलने का। तो गाइस इसी के साथ देखते हैं हमें नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है निम्नलिखित में से किस मिशन ने मंगल ग्रह पर द्रव रूप में पानी की झीलों की खोज की है। तो ये की है मार्स एक्सप्रेस है, इसने क्या किया है कि मंगल ग्रह है इस पे द्रव के रूप में पानी की झील की खोज की है। किसने की है? मार्स मार्स एक्सप्रेस ने। अब देखो ये तो हमने देख लिया कि मार्स एक्सप्रेस ने किया है। अब इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि भाई जो ये पानी की झील है इसकी खोज की है, तो ये जो झील है वो 68 डिग्री सेल्सियस बर्फ की जो चादर है उसके नीचे छिपी होने के बावजूद भी ये द्रव रूप में है। बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है हमें वो दिया गया है कि किस शहर में कबीर महोत्सव 2018 का तीसरा संस्करण आयोजित होगा। तो ये होगा वाराणसी में। कहाँ पे? वाराणसी में। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ए हमारा आंसर हो जाएगा। और इसका जो संस्करण है, एडिशन है, वो है तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है हमें वो दिया गया है कि बेल्जियम में F I A formula three यूरोपीय चैंपियनशिप है, ये किसने जीत लिया? तो देखो बेल्जियम में जो F I A formula three यूरोपीय चैंपियनशिप हुई वो जीती है जेहान दारूवाला ने। तो क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे? ए हमारा आंसर हो जाएगा। देखते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि हाल ही में विमोचित, देखो एक बुक विमोचित की है जिसका नाम है devil's advocate the untold story. तो जो ये डेविल्स क्या है, devil's advocate the untold story नाम की जो पुस्तक है इसको किसने विमोचित किया है? तो गाइस इसको देखो, अब ये बुक विमोचित है तो देखो फिर से बताती हूँ क्या है बुक का नाम, devil's advocate the untold story. ये बुक है, इसको हाल ही में विमोचित कर दिया गया है। तो जो ये बुक विमोचित हुई है devil devil advocate the untold story, तो इस बुक के हमें किसका नाम बताना है, इस बुक के राइटर का नाम बताना है, लेखक का नाम बताना है। तो इस बुक के जो राइटर है वो है करण थापर। तो देखो बुक्स पे एक क्वेश्चन काफी पूछा जाता है, तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बुक्स है उन्हीं के हम यहाँ पे याद करेंगे, उन्हीं से क्वेश्चन पड़ जाता है। तो देखो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं गाइस, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है हमें वो दिया गया है कि वह संवैधानिक अनुच्छेद, भाई उस संवैधानिक अनुच्छेद की का हमें बताना है कि भाई वो कौन सा अनुच्छेद है जिसके अनुसार क्या होता है कि भाई कोई भी राज्य है वो अपना नाम परिवर्तित कर सकता है, यानी कि ये अधिकार दिया गया है हर राज्य को अपना नाम चेंज करने का। तो ये अधिकार दिया गया है अनुच्छेद तीन के अनुसार। तो अनुच्छेद तीन के अनुसार हर राज्य को ये अधिकार है कि वो अपना नाम चेंज कर सकता है। तो यहाँ पे ए हमारा आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है कि दुनिया की सबसे वृद्ध व्यक्ति, दुनिया की सबसे वृद्ध व्यक्ति जिनका नाम है चियो मियाको, जिनकी उम्र है 117 वर्ष, उनका हाल ही में निधन हो गया है। तो वो किस देश से थी? वो थी जापान से। अब यहाँ बात की गई है जापान की, तो जापान की राजधानी है टोक्यो और मुद्रा है एन, और जापान के जो प्रधानमंत्री है वो शिंजो अबे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है कि वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे है, जो 2018 का वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे है वो कब मनाया गया? तो गाइस ये मनाया गया 28 जुलाई को, और जो ये वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे है वो हमेशा 28 जुलाई को मनाया जाता है। तो क्या आंसर हो जाएगा? ए हमारे यहाँ आंसर हो जाएगा। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये है कि 2018 की जो ये वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे है इसका विषय क्या रहा? तो गाइस इसका विषय नोट डाउन कीजिएगा, टेस्ट ट्रीट हेपेटाइटिस। क्या है? टेस्ट ट्रीट हेपेटाइटिस, ये इस बार का इसका विषय रहा। और देखिए इस बार इसको आरंभ किया किसने? जेपी नड्डा है, उन्होंने राष्ट्रीय वायरल हेपेटाइटिस कार्यक्रम आरंभ किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है कि देश का प्रथम राज्य, देश का प्रथम राज्य कौन सा है जहाँ पे तंबाकू बिक्री के लिए विक्रेता लाइसेंस व्यवस्था प्रारंभ की गई है? तो ये है राजस्थान। राजस्थान में क्या किया है कि भाई तंबाकू बिक्री के लिए विक्रेता लाइसेंस व्यवस्था प्रारंभ कर दी गई है।
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है। तो देखिएगा इस यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है वो दे रखा है कि किसने नई दिल्ली में द्वितीय युवा पुलिस अधीक्षक सम्मेलन का उद्घाटन किया है। तो ये किया है राजनाथ सिंह ने। किसने किया? राजनाथ सिंह ने। अब यहाँ बात करते हैं इस राजनाथ सिंह की, तो राजनाथ सिंह है वो यूनियन होम मिनिस्टर हैं। और यहाँ बात करते हैं कि जो ये द्वितीय युवा पुलिस अधीक्षक सम्मेलन जो उद्घाटन किया है इसका, तो इस बार इसका जो विषय की बात करें तो विषय इसका रहा है भारतीय पुलिस बलों के लिए आगाह करने वाली पुलिस कार्यवाही और समकालीन चुनौतियां, ये इस बार का इसका विषय है। यहाँ बात करते हैं राजनाथ सिंह की, तो राजनाथ सिंह की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है लखनऊ, यूपी, ठीक है, ये हमने देख लिया। बढ़ते गए इस नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है कि किस शहर में वैश्विक द्वि क्या है वैश्विक दिव्यांग सम्मेलन 2018 वो आयोजित किया गया है। तो जो ये वैश्विक दिव्यांगता सम्मेलन 2018 की बात करें तो वैश्विक दिव्यांग क्या है दिव्यांगता जो सम्मेलन 2018 है इसको आयोजित किया गया है लंदन में। कहाँ पे? लंदन में। तो ये हमने देख लिया। बढ़ते गए। अब देखो एक चीज़ हम मैं बताती हूँ इसमें कि केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं जो अधिकारिक आधिकारिकता मंत्री है थावर चंद गहलोत, ठीक है, उन्होंने ये लंदन में आयोजित किया है वैश्विक दिव्यांगता सम्मेलन 2018। किसने किया है? थावर चंद गहलोत ने इसका आयोजन किया है। बढ़ते हैं गाइस इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है कि किसको उड़ीसा के सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार अतिवादी जगन्नाथ दास सम्मान 2018 के लिए सम्मानित किया गया है। तो जो आ, क्या है क्वेश्चन, क्वेश्चन यही हो गया कि भाई आ, ये उड़ीसा के जो सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार अतिवादी जगन्नाथ दास सम्मान 2018 इसके लिए किसे सम्मानित किया है? तो ये किया गया है रामकांत रथ को। तो क्या आंसर हो जाएगा? बी हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है कि किस शहर में पोषण अभियान के अंतर्गत भारत की पोषण चुनौतियों पर राष्ट्रीय परिषद की दूसरी बैठक आयोजित की गई है। तो गाइस ये की गई है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप मार्क कीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस है ये कब मनाया जाता है? तो गाइस इसमें हम बात करते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस की, तो ये मनाया जाता है उनतीस जुलाई को, ठीक है। अब ये तो देख लिया हमने उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। अब ये देखते हैं कि भाई ये जो अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस है वो सबसे पहले कब मनाया गया? तो देखो 2010 में अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जो ये टाइगर दिवस है इसे पहली बार सेंट पीटर्सबर्ग ने टाइगर शिखर सम्मेलन इसका बनाया था। कब? 2010 में। किसने? जो ये सेंट पीटर्स, पीटर्सबर्ग है इन्होंने। अब देखो इस क्वेश्चन से रिलेटेड आपको क्या होना चाहिए, जो ये टाइगर रिजर्व्स होते हैं वो आपको याद होने चाहिए। तो गाइस एक चीज देखिएगा, मैंने नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व्स की वीडियो मैंने डाल रखी है, तो आप वो देख सकते हैं। और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट जो टाइगर रिजर्व्स हैं वो मैं अभी आपको बता देती हूँ। आप पेन और नोटबुक ले लीजिएगा और साथ साथ नोट डाउन करिएगा। देखो सबसे पहले बात, बात करते हैं बांदीपुर टाइगर रिजर्व की। तो गाइस बांदीपुर टाइगर रिजर्व है वो है कर्नाटका में। फिर बात करते हैं कान्हा टाइगर रिजर्व की, तो वो है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट बात करते हैं सरिस्का टाइगर रिजर्व की, वो है राजस्थान के अंदर। और पन्ना टाइगर रिजर्व से वो भी कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। और रणथंभौर टाइगर रिजर्व की बात की जाए तो वो कहाँ पे पड़ता है? वो है राजस्थान में। और राजस्थान में कहाँ पे? सवाई माधोपुर में। फिर नेक्स्ट बात करते हैं कि तडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व की बात करें तो ये पड़ता है महाराष्ट्र में। नेक्स्ट यहाँ बात की अनामलाई टाइगर रिजर्व की, तो अनामलाई टाइगर रिजर्व की बात की जाए तो ये पड़ता है तमिलनाडु में। और मधुमलाई टाइगर रिजर्व है वो भी तमिलनाडु में बात कर पड़ता है। बात करते हैं नेक्स्ट कि मानस टाइगर रिजर्व और जो नामेरी टाइगर रिजर्व है ये दोनों कहाँ पड़ते हैं? आसाम में पड़ते हैं। और जो काजीरंगा टाइगर रिजर्व वो भी आसाम में पड़ता है। और दुधवा टाइगर रिजर्व है वो पड़ता है यूपी के अंदर। और सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है वो उड़ीसा में पड़ता है। पेरियार टाइगर रिजर्व की बात की जाए तो गाइस वो पड़ता है केरल में। और डंपा टाइगर रिजर्व है वो पड़ता है मिजोरम में। देखो और भी बहुत सारे हैं, जैसे कि बक्सा टाइगर रिजर्व हो गया, सुंदरबन टाइगर रिजर्व हो गया, तो ये पड़ता है पश्चिम बंगाल में। तो ऐसे काफ़ी सारे हैं जो कि मैंने वीडियो बना रखा है नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का, तो उनमें ये चीज़ें आप देख सकते हैं। तो चलो देखते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है वो दिया गया है कि किस बैंक ने फिनटेक फर्म अर्थशास्त्र फिनटेक लिमिटेड में 9.9 प्रतिशत की हिस्सेदारी खरीदी है। तो ये खरीदी है आईसीआईसीआई बैंक ने। तो यहाँ आंसर हमारा हो जाएगा ए सी, हमारा आंसर हो जाएगा आईसीआईसीआई बैंक। अब बात करते हैं गाइस आईसीआईसीआई बैंक की, तो इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। अब देखो ये एसबीआई बैंक का भी हेडक्वार्टर देख लेते हैं, तो इसका मुंबई में, पीएनबी बैंक की बात करते हैं तो इसका दिल्ली में, और आईसीआईसीआई का मुंबई में हो गया, एचडीएफसी का भी मुंबई में हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो है कि किस शहर में धर्मेंद्र प्रधान है, इसने महिलाओं के लिए राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान एनएसटीआई के स्थायी परिसर का शिलान्यास किया है। तो ये किया है मोहाली में। कहाँ पे? मोहाली में। तो क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे? ए हमारा आंसर हो जाएगा। गाइस बात करते हैं मोहाली की, तो जो ये मोहाली है ये कहाँ पे पड़ता है? ये पड़ता है पंजाब में। अब यह बात हुई है पंजाब की, तो पंजाब की राजधानी चंडीगढ़, और जो सीएम है मुख्यमंत्री वो है कैप्टन अरविंदर अमरिंदर सिंह यहाँ के क्या हो गए, मुख्यमंत्री हो गए। तो अब देखते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है गाइस, वो दिया गया है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, इन्होंने किस जगह पर 28 जुलाई 2018 को ट्रांसफॉर्मिंग अर्बन लैंडस्केप है इसका आयोजन इसका आयोजन को संबोधित किया है। तो ये किया लखनऊ में। कहाँ पे? लखनऊ में। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ बात करते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है कि पाकिस्तान में हुए चुनाव में किस हिंदू नेता ने जनरल सीट पर चुनाव जीता है। भाई पाकिस्तान में हाल ही में जो चुनाव हुए उनमें से कौन सा हिंदू नेता है जिन्होंने जनरल सीट पर चुनाव जीता है? तो ये जीता है डॉक्टर महेश कुमार मलानी ने, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है गाइस कि हाल ही में भारत के किस राज्य में पीपी नल फेनोटाइप नामक जो अनोखे ब्लड ग्रुप है इसका पता लगा है। तो देखो ये पीपी पीपी नल फेनो टाइप नाम का एक बहुत यूनिक बहुत अनोखा ब्लड ग्रुप है, इसका पता लगाया है। तो ये किस राज्य सरकार में, किस राज्य में लगाया गया है? तो गाइस ये लगाया गया है कर्नाटक में। कहाँ पे? कर्नाटक में। बात करते हैं कि भाई कर्नाटक में जो ये कस्तूरबा मेडिकल कॉलेज है, कस्तूरबा मेडिकल कॉलेज में ये एक रेयर ब्लड ग्रुप है, इसका पता लगाया गया है। और ये जो कस्तूरबा मेडिकल कॉलेज है जो कि मणिपाल में है, उसमें इसका पता लगाया गया है। तो ये चीज़ हमने देख ली है। तो गाइस बढ़ते हैं इसी के साथ आज के हमारे लास्ट क्वेश्चन पे। तो जो क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है कि हाल ही में निम्नलिखित में से किसके द्वारा मिशन सत्य निष्ठा की शुरुआत की है। तो जो ये मिशन की बात की, मिशन सत्यनिष्ठा है, इसकी शुरुआत की गई है भारतीय रेलवे के द्वारा। किसके द्वारा? भारतीय रेलवे के द्वारा। और देखिए इस कार्यक्रम के दौरान क्या होगा कि इस कार्यक्रम के दौरान जो रेल मंत्री हैं कौन है? पीयूष गोयल। तो इनको इन्होंने क्या किया है भाई, अधिकारियों की जो सत्यनिष्ठा है उनके लिए शपथ दिलाई जाएगी। और फिर क्या होगा कि भाई जो ये मिशन है, कौन सा मिशन? ये मिशन सत्यनिष्ठा, तो ये है, इससे क्या होगा कि भाई सभी रेलवे कर्मचारियों हैं, सभी रेलवे कर्मचारियों को अच्छी एथिक्स के प्रति समर्पण की आवश्यकता तथा कार्य के दौरान सत्यनिष्ठा के उच्च मानक रखने के लिए आरंभ ये किया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ हमने देख ली है कि भाई क्यों, इसका उद्देश्य क्या है, किस लिए ये शुरू किया गया है, इससे रिलेटेड सारे फैक्ट्स देख लिए हैं। तो गाइस इसी के साथ देखिए आज हमने sixty two, sixty one questions complete किए हैं और 61 क्वेश्चंस के साथ साथ इनकी मैंने एडिशनल एडिशनल फैक्ट्स भी बताए हैं, जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके। तो गाइस देखिए वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखा कीजिए, क्योंकि ताकि आपकी कोई भी चीज़ मिस ना हो पाए। और अगर ये वीडियो समझ में आया हो, अच्छा लगा हो तो गाइस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और जितना हो अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। और देखो एक और चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जिस भी टाइप का आपको वीडियो चाहिए वो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, उसी प्रकार के आप हम आपके लिए वीडियोस लेके आएंगे। तो देखिए इसकी पीडीएफ फाइल आपको चाहिए तो हमारा TELEGRAM ग्रुप है, उस पर से इसकी पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि हमारा जो वीडियो है उसके नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में TELEGRAM लिंक और Facebook लिंक दोनों दिए हुए हैं गाइस, तो वहाँ से आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं TELEGRAM ग्रुप पे, और जो हमारा Facebook पेज है उसको आप लाइक कर सकते हैं। Thank you for watching this video.